हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है पहले हम caste certificate बनवाते थे तो सरपंच या एमसी व पटवारी से रिपोर्ट करवाना पड़ता था, तब हम ऑनलाइन अप्लाई करवाते थे। तो दोस्तों अब आपको कहीं चक्कर लगाने की आवश्यकता नहीं है, अब आप खुद से ही घर बैठे अपना caste certificate बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बीसी यानी कि बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट की प्रोसेस है कंप्लीट बताने वाला हूँ और दो ज़रूरी बातें ऐसी बताऊँगा जिनको आपने ध्यान रखना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें इस पोर्टल पर विजिट करना है saralharyana.gov.in। इस पोर्टल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्ट आप यहाँ पे विजिट कर पाएंगे। इस पर लॉगिन आईडी कैसे बनानी है उस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से देख करके अपने अपनी लॉगिन आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पे लॉगिन आईडी एंटर करेंगे, पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा फिल करेंगे तो यहाँ पे अपनी आईडी है वो लॉगिन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे जो मेन पोर्टल है वहाँ से मैं इसको स्किप कर देता हूँ। कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले लेफ्ट साइड में अप्लाई फॉर सर्विसेज वाला ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने काफ़ी सारी सर्विसें ओपन हो जाएंगी। तो यहाँ पे हम वन बाय वन करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट सर्च कर लेते हैं बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट, यानी कि ठीक है। तो आज की वीडियो कंप्लीट जानकारी यही है दोस्तों, बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट हम ऑनलाइन कैसे बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट का ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा, यहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देखिए I have family ID वाला ऑप्शन है, अगर हमारे पास फैमिली आईडी तो फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करेंगे, नहीं है तो दूसरा ऑप्शन चूज़ करेंगे। तो ये रीडायरेक्ट कर देगा किस फैमिली आईडी वाले पोर्टल पे। तो पहले हमें फैमिली आईडी बना लेनी है। तो जैसे I have family ID पे क्लिक करेंगे, उसके बाद अपनी फैमिली आईडी एंटर करनी है और click here to fetch family data वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से हमें क्या करना है, मेंबर, जिन मेंबर का हमने caste certificate बनाना है वो मेंबर का नेम यहाँ से चूज़ कर लेना है। मेंबर का नेम चूज़ करने के बाद सेंड OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो जो मोबाइल नंबर हमारा फैमिली आईडी में है उस पर OTP आएगा, वो OTP हमें यहाँ पे एंटर कर देना है। तो चलिए यहाँ पे OTP आ गया दोस्तों, मैं OTP enter कर देता हूँ। OTP enter करने के बाद क्लिक here to verify वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे OTP verify हो जाएगा और यहाँ पे हमारे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमारी डिटेल ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे सारी की सारी डिटेल है दोस्तों वो हमारी फैमिली आईडी से ऑटोमेटिक आ जाती हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, देखिए यहाँ पे देखेंगे हम जो हमारी कास्ट है यहाँ पे वेरीफाइड दिखा रहा है और साथ में इनकम है वो एनुअल इनकम 1 लाख शो हो रही है, ठीक है। यहाँ पे हमें ज़्यादा डिटेल फिल नहीं करने की आवश्यकता पड़ेगी। अगर हमारे 2.5 लाख या फिर 2.5 लाख से ज़्यादा इनकम है तो हमें एक दो बेसिक सी डिटेल और हैं वो यहाँ पे फिल करनी पड़ती है। जैसे कि हमारा परिवार के मान लें माता पिता हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या किसी भी डिपार्टमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, तो वो डिटेल हमें यहाँ से देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन में यहाँ पे हमें पिता का ऑक्यूपेशन चूज़ करना है, यानी कि पिता का व्यवसाय क्या है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आर्म्ड फोर्स एम्प्लॉयड हैं, तो यहाँ पे कोई अदर है तो अदर चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें फिल कर लेना है कि हमारे पिताजी क्या काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मदर आ जाएगा, मदर क्या काम करते हैं उनका व्यवसाय यहाँ से चूज़ कर लेना है। तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ से सारे के सारे डिटेल एक बार अच्छे से देख सकते हैं और उसको फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाऊंगा अगर 2,50,000 से इनकम कम है तो उसमें ज़्यादा कुछ डिटेल हमें फिल करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वन बाय वन किसी भी डिपार्टमेंट, कोई बोर्ड, किसी प्रकार की सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जो भी जॉब हैं, जॉब करते हैं अगर माता या फिर पिता, वो उनकी डिटेल यहाँ पे हमें फिल करनी है, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे देख लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हमारी तहसील है वो यहाँ से चूज़ कर लेनी है। उसके बाद अपने गांव का नाम, उसके बाद यहाँ पे देखिए बैकवर्ड क्लास यहाँ पे वेरीफाइड दिखा रहे हैं हमारी कास्ट, यहाँ पे जो सब कास्ट है वो यहाँ से हमें चूज़ कर लेनी है। सब कास्ट चूज़ करने के बाद यहाँ पे जो हमारा क्या आप अपनी उपरोक्त जाति विवरण से सहमत है, यहाँ पे हमें अगर हमारी कास्ट सही वेरीफाई हो रखी है तो यहाँ पे यस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए नीचे कोई भी डिटेल नहीं मांगेगा ये, ठीक है। यहाँ पे और एक्स्ट्रा डिटेल हमें फिल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद नीचे जो कैप्चा कोड दिया कैप्चा कोड को फिल करेंगे। फिल करने के बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही सबमिट करेंगे हमारे सामने आगे जो हमारी नेक्स्ट विंडो है वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। सबमिट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक बार डिटेल है हमारी सारे की सारी एक बार हमें चेक कर लेनी है। तो वन बाय वन यहाँ से सारे की सारी डिटेल है एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे। और एक बात और दोस्तों जो आपको ध्यान रखनी है, मैंने दो बातें बताई। दूसरी है हमारी जो कास्ट है वो फैमिली आईडी में वेरीफाई होनी चाहिए। अगर हमारी कास्ट वेरीफाई नहीं है तो हमें नज़दीकी अपने पटवारी से संपर्क करना, हमारी कास्ट वेरिफिकेशन करवा लेनी है। उसके बाद जैसे हम सबमिट करते हैं तो हमारा यहाँ पे देखिए एक Saral ID जनरेट होके आ जाती है। इसको हमें क्या कर लेना है, कॉपी कर लेना है। तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है साथ की साथ ही हमारा बन के आ जाता है, तो कई बार ऐसा होता है थोड़ा समय लग जाता है। उसके बाद कॉपी करने के बाद यहाँ पे देखिए व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए डेट ऑलरेडी सिलेक्ट है यहाँ पे।
उसके बाद गेट डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो हमने एप्लीकेशन नंबर कॉपी किया था वो यहाँ सर्च बार में टाइप कर देना है। जैसे यहाँ पे नीचे देखेंगे तो हमारा जो अभी caste certificate apply है वो हो चुका है सक्सेसफुली। यहाँ पे अंडर प्रोसेस आ रहा है, यानी कि अभी हमारा बन के नहीं आया है। तो यहाँ पे कुछ समय वेट करना है। वेट करने के बाद हमारा जो सर्टिफिकेट है उसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आउटपुट सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से हम डाउनलोड कर पाएंगे। तो अभी देखिए दोस्तों साथ के साथ नहीं शो रहा है, मैंने कुछ टाइम बाद चेक किया है, यहाँ पे आउटपुट सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ गया। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी दोबारा से मैं एक बार टाइप करता हूँ, यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे देखिए डिलीवर का ऑप्शन यहाँ पे आ गया। पहले अंडर प्रोसेस दिखा रहा था तो अब यहाँ पे डिलीवर्ड आ रहा, तो यहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे तो हमारा जो सर्टिफिकेट है वो जारी कर दिया गया है और यहाँ पे आउटपुट सर्टिफिकेट का ऑप्शन है शो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या कर लेना है, अपना सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे ही हम डाउनलोड करेंगे यहाँ पे देखिए शो हो जाएगा। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमारे सामने जो हमारा बीसी सर्टिफिकेट यानी बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों हम अपना बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट अप्लाई कर सकते हैं, घर पे बैठे अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और जो एससी caste certificate है यानी कि शेड्यूल caste certificate है उस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप वो वीडियो देख करके अपना शेड्यूल caste certificate भी घर बैठे बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।